राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे, अपना और अपनों का अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। दोस्तों, आपने मार्केट में कई तरीके के डोसे ट्राई किए होंगे, तो आज मैं आपके लिए डोसे की ही रेसिपी लाई हूँ, लेकिन कुछ डिफरेंट है। आज हम बनाएंगे Pizza Dosa. तो मेरे साथ आप भी बनाइए और ट्राई कीजिए और खा के मुझे बताइए ज़रूर कि आपको कैसा लगा। तो चलिए चलते हैं किचन की ओर और बनाते हैं Pizza Dosa.
Dosa बनाने के लिए हमने लिए तीन कटोरी चावल और एक कटोरी उड़द की दाल। चावलों को अच्छे से धो लेंगे साफ पानी से। दो तीन बार धो लेने के बाद इनको भिगो देना है और तीन चार घंटे के लिए छोड़ देना है, तब तक ये अच्छे से भीग जाएंगे। dosa बनाने के लिए हम कोई भी चावल ले सकते हैं, जो भी घर में हो, मोटे बारीक। और इनको मैं अब धो के अलग रख रही हूँ भिगोने के लिए। अब दूसरे बाउल में मैंने एक कटोरी उड़द की दाल ले ली है। इसी कटोरी से ही मैंने चावल भी लिए थे, तो इसका रेशियो यही है, तीन कटोरी चावल और एक कटोरी उड़द की दाल। साथ ही मैं इसमें मिक्स करूँगी दो टीस्पून चने की दाल और एक चम्मच लेंगे मेथी, मेथी दाना। इससे ये क्रिस्पी और अच्छे बनते हैं डोसे। पाँच छः घंटे मैंने ये भिगोने के लिए रखे हैं। इसके बाद ये हमारी दाल भी भीग गई है और चावल भी। अब हम इनको मिक्सी में पीस लेंगे। बारीक पेस्ट बनाना है इनका, जितना बारीक पीसेंगे उतना अच्छा है। डोसे के लिए हमें फ़ाइन पेस्ट चाहिए होता है। तो ये उड़द की दाल भी मैंने पीस ली है, इसकी आप देख लीजिए कि कंसिस्टेंसी कैसी है। और अब साथ में चावल भी पीसेंगे। इसी जार में मैं चावल भी पीस रही हूँ। थोड़ा सा पानी डाल दिया मैंने इसमें ताकि अच्छा सा बैटर बन जाए। बाकी के चावल भी मैंने सारे पीस लिए हैं और ये हमारा घोल तैयार हो गया है। अब हम इसको ओवरनाइट फर्मेंट होने के लिए रखेंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। अब ये हमारा बैटर फर्मेंट हो चुका है, तो मुझे जितना चाहिए उतना मैंने ले लिया है अलग से। और इसमें थोड़ा सा नमक मिला लेंगे। इस घोल को थोड़ा मुझे गाढ़ा लग रहा है तो इसमें हल्का सा पानी डाल के इसको पतला कर लेंगे और अच्छे से मिला लेना है। Pizza Dosa के लिए मैंने ये प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, हरा धनिया बारीक काट के रख लिया है। साथ में लिया है butter, cheese, pizza sauce, tomato sauce और ये हर्ब है मिक्स हर्ब, काली मिर्च, ये सारी हमें लगेगी। गैस पर मैंने तवा रख दिया गरम करने के लिए और करछी से हम बैटर को फैला लेंगे। अच्छे से बैटर फैला लेना है। तवा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। गैस को हम मीडियम लो फ्लेम पे रखेंगे। और अब इसमें डालना है बटर। ये मैंने बटर के क्यूब्स काट के रखे हुए हैं, बटर डाल दिए है। साथ ही डालेंगे इसमें थोड़ा सा प्याज, दो चम्मच के बराबर मैं इसमें प्याज डाल रही हूँ। जो भी सब्जियाँ हम पिज़्ज़ा में डालते हैं वो सब हम इसमें डाल सकते हैं। मैं इसको बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ, लेकिन ये बहुत ही अमेजिंग बनता है। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच शिमला मिर्च।
और दो ही चम्मच टमाटर बारीक कटे हुए। आप इसमें और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। साथ ही डाला मैंने दो चम्मच पिज़्ज़ा सॉस, एक चम्मच टमाटो सॉस। पिज़्ज़ा सॉस भी मैंने ये घर में तैयार की हुई है, इसकी रेसिपी भी मैं कभी आपके साथ शेयर करूँगी। अब डालेंगे ऊपर से काली मिर्च क्रश करके, साथ ही हरा धनिया भी डाल देंगे। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसको मिलाते हुए चलाना है ताकि अच्छे से मसाले सारे मिक्स हो जाएं। और इसको अब हम फैला लेंगे पूरे डोसे पे। इसको फैला चलाते हुए फैला लेना है डोसे पे अच्छे से। गैस को हमने लो फ्लेम पे ही रखना है। दोस्तों, इस डोसे को आप ऐसे ही खा सकते हैं, इसके साथ किसी चटनी सांभर किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अब मैं इसमें चीज़ डाल रही हूँ जो मैंने बारीक क्रश करके रखी हुई थी। तो इसको पूरा चीज़ से कवर कर देंगे। और अब इसको थोड़ी देर हमने ढक के पकाना है ताकि चीज़ हमारी अच्छे से मेल्ट हो जाए। ये मैं मिक्स हर्ब इसमें डाल रही हूँ, मिक्स हर्ब और चिली फ्लेक्स, इससे इसमें फ्लेवर अच्छा आएगा। मेरे पास कुछ फ्रेश बेसिल्स पड़े हुए हैं, बेसिल लीव, तो वो हम इस कई गार्निशिंग के लिए लगा लेते हैं। ये बेसिल लीव से मैं इसको गार्निश कर दूंगी, इससे भी इसमें फ्रेगनेंस अच्छी आएगी। जो ये हमारा ओरेगेनो होता है ये इसी से बना होता है। तो मेरे पास फ्रेश थी तो मैं इनको यूज कर रही हूँ। मैं इसको दो मिनट ढक के पका लूँगी। और अब देखिए बनके तैयार है। कितना क्रिस्पी और कलरफुल दिख रहा है ये। ये जितना दिखने में अच्छा लग रहा है उतना ही खाने में भी टेस्टी है। तो चलिए इसको सर्व करते हैं। इसको मैं चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। आप बिना चटनी के भी इसको खाएंगे तो आपको अच्छा लगेगा। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। तो आप भी बनाइए और मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। साथ ही मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you.